नमस्कार प्रियसाथियों मैं गंगाराम और आप देख रहे हैं जोतिस और समाधान हमारे यूटूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ एक बहत्रीन नेचुरल स्री लंका का पुखराज यलो सफायर बहुत ही चमकदार रतन है कलर बहुत बढ़िया है किसी प्रकार का कोई दाग धबा नहीं है आप स्क्रीन पर देख रहे हैं गवर्मेंट लेब आई जी आई जी टी ऐल से सर्टिफाइड है सर्पिटिकेट भी आप स्क्रीन पर देखिए और बारकोड रीडर एप्लिकेशन अपने फोन में डाउनलोड करके स्कैन करके भी आप चेक कर सकते हैं प्रेसाथियो यह है रतन 6 करेट का है इसकी कीमत मैं आपको बताऊंगा साति सात में पुखराज रतन किन राशी एवं लगन वारे जातकों का बनाता है राजयोग किन परिस्थितियों में पुखराज तत्काल धारन कर लेना चाहिए पुखराज रतन कितने रत्तिका पहनना चाहिए किस मैटल में अंगुठी बनने चाहिए इसकी धरण विधीक क्या है तमाम बाते आपको बताऊंगा लेकिन इससे पहले मैं बात को आगे बढ़ाऊं मैं आपको बता दू जोतिस के द्वारा अपनी समस्त प्रकार की समश्याओं के समधान के लिए अच्छी स्रेणी के राशी रतन खरीदने के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं मेरा फोन नंबर, मेरा वोटसप नंबर आप इस स्क्रीन पर देखी रहे हैं तो चलिए साथियों विशे में आगे बढ़ते हैं पुखराज रतन मेस और करक राशी वाले जातकों का भाग्य रतन है पुखराज रतन धनू और मेंद राशी एवं लगन वाले जातकों का राशी रतन माना जाता है जीवन में चाहे कितना भी पैसा हो कितना भी अमीर आदमी हो कितनी भी जमीन जाइदाद हो गवर्मेंट जोभो वगेरा वगेरा लेकिन जब तक ब्रहस्पति की इस्थिति कुंडली में मजबूत नहीं होगी व्यक्ति को जीवन में सुक प्राप्त नहीं हो सकता तो यदि बहुत संपन्यता होने के बाद भी जीवन में सुक नहीं है, शांती नहीं है, स्थिर्ता नहीं है, तो आपको निश्चित रूप से बिना विचार किये, जनम पत्रिका और हस्त्रिका दिखाए भी पुखराज रतन धारण कर लेना चाहिए। इस दुनिया में सबसे बढ़िया पुखराज स्रिलंका से आता है, सिलोन से, वह भी नो ट्रीटमेंट होना चाहिए, और गवर्मेंट लेब या किसी अच्छी लेब से सर्टिफाइड होना चाहिए। जहां तक इस पुखराज रतन की कीमत का सवाल है, जो आपके सामने स्क्रीन पर है, इसकी कीमत है आठ हजार रुपे पर के रट, अड़तालीस हजार रुपे का या पीज बनता है। इस से सस्ते या इस से महेंगे रतन खरीदने के लिए आप सीधे-सीधे मुझे आप वोट्सप चेट, फोन कोल कर सकते हैं। प्रियसातियों पुखराज रतन देवगुरु ब्रहस्पति का रतन है और देवगुरु ब्रहस्पति हमारे जीवन में सुक्व की कारत माने जाते हैं। सोने, चांदी, अश्टधातु या पंचधातु की अंगुठी में पुखराज दारन किया जा सकता है। प्रांत, भगवान नारायन के मंदिर जाकर अन्यदान करना पुखराज रतन पहनने वालों के लिए बहुत स्रेष्ट माना गया है। प्रेसातियों, आप बास्तु विजिट के लिए समस्त वैदिक करमकांड के लिए राशी रतन खरीदने के लिए जनम पत्री का हस्त रेखा दिखाने के लिए सीधे सीधे हमें फोन कोल या वोटसप कोल कर सकते हैं। हमारे जोत्सियों की टीम सुबह नौ बज़े से लेकर के रातरी आट बज़े तक आपकी सेवा में तत्पर रहती है। यदि आपको हमारे एपिसोड अच्छे लगते हैं तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चाइनल को करें सब्सक्राइब मिलते रहेंगे ऐसे ही जानकारियों के साथ भविश्य में भी तब तब के लिए नमस्कार